जय Hind friend, welcome back to my YouTube channel. Friends, इस वीडियो के माध्यम से मैं छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 से संबंधित टॉप महत्वपूर्ण आपको 50 एमसीक्यू क्वेश्चन जो है बताऊंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, जो फूड इंस्पेक्टर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम, छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 के संबंध में सही नहीं है। तो इसका विस्तार संपूर्ण छत्तीसगढ़ में हुआ है। क्या संबंध सही नहीं है ये बताना है। तो इसका विस्तार संपूर्ण छत्तीसगढ़ में हुआ है। इसका संक्षिप्त नाम छत्तीसगढ़ खाद्य पोषण सुरक्षा अधिनियम 2012 है। यह राज्य सरकार द्वारा राजपत्र में अधिसूचना द्वारा नियत तिथि से लागू है। तो ये अप्रयुक्त इसमें ये क्या है, ये सभी है, जबकि इसमें कोई इनमें से कोई नहीं आएगा इसका आंसर, यानी इनमें से कोई नहीं, बाकी की सभी क्या है, सभी क्या है, सही है। अगला क्वेश्चन देखते हैं अपन, इस राज्य के अधिनियम के अंतर्गत आश्रम किसे कहा जाता है? तो इस इस अधिनियम के अंतर्गत जो है आश्रम किसे कहा जाता है? सरकार द्वारा सहायता प्राप्त आवासीय स्कूल को क्या कहा जाता है? आश्रम कहा जाता है। सरकार द्वारा सहायता प्राप्त आवासीय स्कूल को आश्रम कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, इस अधिनियम के अंतर्गत शामिल है, तो इस अधिनियम के अंतर्गत खाद्यान्न में कौन कौन सी फसल, खाद्यान्न में कौन कौन शामिल है? तो चावल शामिल है, गेहूं आटा शामिल है और मोटे अनाज। चावल, गेहूं आटा और मोटे अनाज क्या है, शामिल है। इस अधिनियम के तहत पक्का मकान से क्या आशय है? तो इस अधिनियम के तहत पक्का मकान से आशय है जिसकी छत जो है वह सीमेंट कंक्रीट से बनी हो, जिसकी छत जो है सीमेंट कंक्रीट से बनी हो। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से निम्न में से किसे किन्हें रियासती मूल्यों पर खाद्य सामग्री प्राप्त करने का अधिकार है? तो किन्हें जो है रियासती मूल्यों पर, रियायती मूल्यों पर खाद्य सामग्री प्राप्त करने का अधिकार है? तो ये अंत्योदय परिवार को हो गया, सामान्य परिवार को हो गया और प्राथमिक परिवार, यानी अप्रयुक्त सभी को। किसे? अप्रयुक्त सभी को। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गर्भवती व शिशुवती, गर्भवती व शिशुवती माताओं के लिए पोषण आहार की सहायता का उल्लेख किस धारा में दिया गया है? तो गर्भवती और शिशु माताओं की पोषण आहार की सहायता का उल्लेख जो है वह धारा चार में दिया गया है। किसमें? धारा चार में दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, गर्भवती व शिशु माताओं के लिए, गर्भवती व शिशु माताओं के लिए पोषण आहार सहायता के संबंध में सही नहीं है, तो कौन सा सही नहीं है यह बताना है। तो देखिए, गर्भावस्था व बच्चे के जन्म के छः माह छः माह तक के आंगनबाड़ी से निःशुल्क भोजन, ये बिल्कुल सही है। गर्भावस्था व बच्चे के जन्म के पश्चात छः माह तक के आंगनबाड़ी से निःशुल्क भोजन, ये सही है।
मात मातृत्व लाभ योजना के अधीन शर्तों के अनुसार दिया जाता है, ये भी बिल्कुल सही है, जबकि ये गलत है, बी वाला गलत है। क्या है? गर्भावस्था व बच्चों के जन्म के पश्चात 12 माह तक के आंगनबाड़ी से निःशुल्क भोजन, ये गलत है क्योंकि छः माह तक के है, ठीक है, छः माह का प्रावधान है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बच्चों के लिए पोषा आहार सहायता संबंधित उपबंध किस धारा में है? तो धारा पाँच में है। तो बच्चों के लिए पोषा आहार सहायता संबंधित उपबंध किस धारा में है? तो धारा पाँच में है। अगला क्वेश्चन है, छात्रावासों और विद्यालयों में रहने वाले विद्यार्थी के लिए पोषा आहार सहायता का उपबंध किस धारा में है? छात्रावासों और विद्यालयों में रहने वाले विद्यार्थियों के लिए पोषा आहार सहायता का उपबंध किस धारा में है? तो यह धारा छः में है। किसमें? धारा छः में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विशेष समूह में शामिल नहीं होते। विशेष समूह में कौन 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 से शामिल नहीं होते? तो देखिए इनमें से कोई नहीं, यानी सभी क्या है विशेष समूह में शामिल होते हैं। निराश्रित हो गया, आवासहीन हो गया और प्रवासी। निराश्रित, आवासहीन व प्रवासी क्या है विशेष समूह में शामिल होते हैं। और धारा तीन के तहत क्या है विशेष समूह का उद्बोधन किया गया है, ठीक है, धारा तीन के तहत। आपत आपत और आपदा प्रभावित व्यक्तियों के लिए कितने माह तक निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराया जाएगा? तो तीन माह तक के। आपत और आपदा प्रभावित व्यक्तियों के लिए कितने माह तक के भोजन, निःशुल्क भोजन उपलब्ध कराया जाएगा? तो तीन माह तक के। आपत तथा आपदा प्रभावित व्यक्तियों के लिए पोषा आहार सहायता का उल्लेख किस धारा में है? तो धारा नौ में है। आपत एवं आपदा प्रभावित व्यक्तियों के लिए पोषा आहार सहायता का उल्लेख किस धारा में है? तो धारा नौ के है, धारा नौ के दशा में, धारा नौ में है। भूख की दशा में राहत प्रदान करने के लिए भूख की दशा में राहत प्रदान करने हेतु मार्गदर्शिका तैयार की गई है तो राज्य सरकार द्वारा। किसके द्वारा? राज्य सरकार द्वारा तैयार करी गई है मार्गदर्शिका। भूख की दशा में राहत प्रदान करने हेतु मार्गदर्शिका का उल्लेख किसमें है? तो धारा दस में। तो भूख की दशा में राहत प्रदान करने हेतु मार्गदर्शिका का उल्लेख किसमें है? तो धारा दस में है। भूख की दशा में राहत प्रदान करने का उत्तरदायित्व तो होता है, तो भूख की दशा में राहत प्रदान करने का उत्तरदायित्व होता है स्थानीय निकाय को। किसे? स्थानीय निकाय को। भूख से तत्काल राहत के संबंध में सही है, तो भूख से तत्काल राहत के संबंध में सही क्या है? पहचान किए गए व्यक्ति को छः माह तक के तक दो समय का भोजन निःशुल्क दिया जाना चाहिए। पहचान किए गए व्यक्ति को छः माह तक के दो समय का भोजन निःशुल्क दिया दिया जाना चाहिए और अन्य कोई राहत जो राज्य सरकार की राय में आवश्यक हो उसे प्रदान की जाना चाहिए, या अन्य कोई राहत जो राज्य सरकार की राय में आवश्यक हो उसे क्या है प्रदान किया जाना चाहिए। विशेष कमजोर सामाजिक समूहों में शामिल नहीं होते, तो विशेष कमजोर सामाजिक समूह में शामिल कौन नहीं होते फ्रेंड? तो ये जो भूमिहीन कृषि मजदूर जो होते हैं, भूमिहीन कृषि मजदूर के जो समस्त परिवार होते हैं, ये क्या है विशेष कमजोर सामाजिक समूह में शामिल नहीं होते। तो अब देख लेते हैं विशेष कमजोर समूह में शामिल कौन कौन से होते हैं। तो सबसे पहले बता दूं आपको, ऐसे परिवार जिनके मुखिया विधवा अथवा एकाकी महिला हो, तो ऐसे परिवार जिनकी मुखिया विधवा एवं एकाकी महिला हो, ऐसे परिवार जिनके मुखिया लाइलाज बीमारी से पीड़ित हो, ऐसे परिवार जिनके मुखिया लाइलाज बीमारी से पीड़ित हो और ऐसे परिवार जिनके मुखिया एक निशक्त व्यक्ति हो, तो ऐसे परिवार जिनके मुखिया एक निशक्त व्यक्ति हो। ठीक है, तो अगला क्वेश्चन अपन देखते हैं, प्राथमिक परिवार की सूची में शामिल होते हैं। तो प्राथमिक परिवार की सूची में कौन शामिल होते हैं, नहीं होते फ्रेंड? तो प्राथमिक परिवार की सूची में कौन शामिल नहीं होते? तो ऐसे परिवार जिनके मुखिया विमुक्त बधुआ मजदूर हो, ऐसे परिवार जिनके मुखिया विमुक्त बधुआ मजदूर हो, वह प्राथमिक परिवार की सूची में शामिल नहीं होते। तो कौन कौन शामिल होते हैं ये देख लेते हैं। मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना के अंतर्गत पात्र सदस्य, मुख्यमंत्री खाद्यान्न सहायता योजना के अंतर्गत पात्र सदस्य, भूमिहीन कृषि मजदूर के समस्त परिवार, भूमिहीन कृषि मजदूर के समस्त परिवार और सीमांत एवं लघु कृषकों के समस्त परिवार एवं सीमांत एवं लघु कृषकों के समस्त परिवार क्या है, प्राथमिक परिवार की सूची में शामिल है। स्थानीय निकायों की भूमिका के संबंध में सही नहीं है। स्थानीय निकायों की भूमिका के संबंध में क्या सही नहीं है? तो अभिलेखों की पूर्ण पारदर्शिता क्या है, सही नहीं है। अभिलेखों की पूर्ण पारदर्शिता क्या है, सही नहीं है। जबकि इसमें क्या क्या सही है देख लेते हैं। तो स्थानीय निकायों की भूमिका के संबंध में पात्र परिवार की पहचान करना, स्थानीय निकाय क्या करती है, पात्र परिवारों की पहचान करती है, पात्र परिवारों को राशन कार्ड जारी करती है, पात्र परिवारों को राशन कार्ड जारी करती है और उचित मूल्य के दुकानों की निगरानी करती है और उचित मूल्य के दुकानों की निगरानी करती है। निगरानी समिति की कितनी संख्या होती है? तो चार होती है। निगरानी समिति की संख्या कितनी होती है? तो चार जो है निगरानी समिति की संख्या होती है। छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 के तहत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार करने की शक्ति किसे है? तो यह है राज्य सरकार को। तो किसे है? यह है राज्य सरकार को। अगला क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 के तहत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार करने की शक्ति का उल्लेख किस धारा में है? तो यह है 21 में, धारा 21 में। तो छत्तीसगढ़ खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2012 के तहत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार करने की शक्ति का उल्लेख किस धारा में है? तो धारा 21 में है। इस अधिनियम की धारा 21 के तहत राज्य सरकार को पीडीएस में सुधार करने की शक्ति के संबंध में क्या सही नहीं है? इस धारा की, इस अधिनियम की धारा 21 के तहत राज्य सरकार को पीडीएस में सुधार करने की शक्ति के संबंध में क्या सही नहीं है? तो भूमिहीन कृषि मजदूर परिवार की पहचान करना, तो भूमिहीन कृषि मजदूर परिवार की पहचान करना ये क्या सही नहीं है? जबकि कौन कौन सा सही है ये देख लेते हैं। उचित मूल्य की दुकानों पर, दुकानों तक समस्त खाद्य सामग्री पहुंचाना ये सही है। अभिलेखों को पूर्णता पारदर्शिता ये बिल्कुल सही है। और उसके बाद पर्याप्त सुरक्षित भंडार रखना ये बिल्कुल सही है धारा 21 के तहत। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, अधिनियम की किस धारा में अंत्योदय प्राथमिक, अंत्योदय प्राथमिक एवं सामान्य परिवारों की सूची का प्रदर्शन का उल्लेख है तो धारा 16 में। अधिनियम की किस धारा में अंत्योदय प्राथमिक एवं सामान्य परिवारों की सूची का प्रदर्शन का उल्लेख है तो धारा 16 में उल्लेख है। किसमें? धारा 16 में उल्लेख है। स्थानीय निकायों की भूमि के संबंध में सही है तो स्थानीय निकायों की भूमि के संबंध में क्या सही है? उचित मूल्य की दुकानों की मार्गदर्शिका, उचित मूल्य की दुकानों की मार्गदर्शिका अनुसार सामाजिक अंकेक्षण। तो उचित मूल्य के दुकान, दुकानों की मार्गदर्शिका के अनुसार सामाजिक अंकेक्षण इसका क्या है? सही है। अगला क्वेश्चन है, आंतरिक शिकायत एवं निवारण प्रणाली के संबंध में किस धारा का उल्लेख किया गया है? तो आंतरिक शिकायत एवं निवारण प्रणाली के संबंध में धारा 19 का उल्लेख किया गया है। किसका? धारा 19 का उल्लेख किया गया है। आंतरिक शिकायत निवारण तंत्र के अंतर्गत पदाभि पदाभिहित नहीं किया जा सकता तो जिला कलेक्टर को, समझे, आंतरिक शिकायत निवारण तंत्र के अंतर्गत पदाभिहित नहीं किया जा सकता। किसे? जिला कलेक्टर को पदाभिहित नहीं किया जा सकता। अपवर्जित परिवार में शामिल नहीं होते। अपवर्जित परिवार में कौन-कौन शामिल नहीं होते? तो सीमांत एवं लघु कृषकों के समस्त परिवार जो है वह अपवर्जित परिवार में शामिल नहीं होते। तो अपवर्जित परिवार में कौन-कौन शामिल होते? तो देख लेते ऐसे परिवार जिनमें आय करदाता हो। तो अपवर्जित परिवार में कौन होते? ऐसे परिवार जिनमें आय करदाता हो। अनुसूचित क्षेत्रों में चार हेक्टेयर से अधिक भूमि धारक परिवार, अनुसूचित क्षेत्रों में चार हेक्टेयर से अधिक भूमि धारक परिवार, ठीक है, ये सब क्या होते हैं? अपवर्जित परिवार में आते हैं, अपवर्जित परिवार में आते हैं। अधिनियम की कौन सी धारा में कल्याणकारी योजना बनाने व जारी रखने का उल्लेख है? तो धारा 27। तो अधिनियम की कौन सी धारा में कल्याणकारी योजना एवं धारा बनाने, कल्याणकारी योजना बनाने एवं जारी रखने का उल्लेख है? धारा 27 में। अधिनियम की किस धारा में कल्याणकारी योजनाओं बनाने की जारी रखने की शक्ति किसे प्रदान की गई है? तो राज्य सरकार को। किसे? राज्य सरकार को की गई है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली से संबंधित अभिलेखों का प्रकटन का उपबंध किस धारा में दिया गया है? तो लक्षित सार्वजनिक प्रणाली से संबंधित अभिलेखों का, के प्रकटन का उपबंध जो है धारा 22 में दिया गया है। किसमें? धारा 22 में। निगरानी समिति के संबंध में सही नहीं है। तो निगरानी समिति क्या है? राज्य स्तर की समिति है, जिला स्तर की समिति हो सकती है, विकासखंड स्तर की समिति हो सकती है। तो निगरानी समिति जो है राज्य स्तर की, जिला स्तर की या विकासखंड स्तर की समिति हो सकती है, जबकि केंद्रीय स्तर की समिति नहीं हो सकती। निगरानी समितियों के सदस्य में शामिल नहीं होते। तो निगरानी समिति के सदस्य में कौन शामिल नहीं होते? तो अन्य पिछड़ा वर्ग जो है निगरानी समितियों के सदस्य में शामिल नहीं होते। जबकि शामिल कौन कौन होते हैं? तो महिला होती है, अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति। निगरानी समिति के सदस्य कौन होते हैं? अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और महिला। निगरानी समिति के प्रमुख कार्य है तो सभी योजनाओं का क्रियान्वयन का परीक्षण करना, सभी योजनाओं के क्रियान्वयन का परीक्षण करना। निगरानी समिति के प्रमुख कार्य नहीं है तो इसके कौन से प्रमुख कार्य नहीं है फ्रेंड? तो इनमें से कोई नहीं, यानी सभी प्रमुख कार्य है? तो इसके प्रमुख कार्य देख लेते हैं। अधिनियम के उल्लंघन पर, अधिनियम के उल्लंघन पर कलेक्टर को सूचना देना, अधिनियम के उल्लंघन पर कलेक्टर को सूचना देना, सभी योजनाओं के क्रियान्वयन का परीक्षण करना, सभी योजनाओं के क्रियान्वयन का परीक्षण करना और प्राप्त निधि या स्टॉक के दुरुपयोग पर कलेक्टर को सूचना देना, प्राप्त निधि या स्टॉक के दुरुपयोग पर कलेक्टर को सूचना देना। विद्यमान योजनाएँ, मार्गदर्शिका, आदेश एवं खाद्य संबंधित खाद्य संबंधित मापदंड पर बने रहने का उल्लेख किस धारा में है? तो विद्यमान विद्यमान योजनाएँ, मार्गदर्शिका, आदेश एवं खाद्य संबंधित मापदंडों पर बने रहने का उल्लेख जो है धारा इकतीस में है। किसमें है? धारा इकतीस में। निगरानी समिति के सदस्य में शामिल होंगे तो स्थानीय प्राधिका, प्राधिकारी, अनुसूचित जाति एवं जनजाति और महिला वर्ग, स्थानीय प्राधिकारी, अनुसूचित जाति और जनजाति और महिला सदस्य। ठीक है। अधिनियम की किस धारा में पात्रता प्रदान करने की कार्यवाही का विनियमन का उल्लेख है? तो अधिनियम की किस धारा में पात्रता प्रदान करने की कार्यवाही का विनियमन का उल्लेख है? तो धारा 25 में। किसमें विनियमन का उल्लेख है? धारा 25 में। इस अधिनियम के अधीन अनुसूचित जातियों में अनुसूचियों में, इस अधिनियम के अधीन अनुसूचियों में संशोधन की शक्ति किसे प्राप्त है? तो राज्य सरकार को। संशोधन की शक्ति किसे प्राप्त है? राज्य सरकार को। एकल निराश्रित राशन कार्ड धारी को प्रतिमाह अनाज मिलता है तो 10 किलो अनाज मिलता है। कितना? 10 किलो अनाज मिलता है। निशक्त जन राशन कार्ड धारी को प्रतिमाह, इसे भी 10 किलो अनाज मिलता है। ठीक है, एक सदस्य वाली सामान्य राशन कार्ड धारी को प्रतिमाह का अनाज मिलता है तो इन्हें भी 10 किलो। तो किन्हें किन्हें 10 किलो मिलता है तो देख लीजिए, पहले तो निशक्त जन हो गया, निराश्रित हो गया और एक सामान्य राशन कार्ड धारी को, ठीक है, ए, एक पर एक सदस्य वाले, ठीक है, एक सदस्य सामान्य राशन कार्ड धारी को, एक से अधिक सदस्यीय सामान्य राशन कार्ड धारी को प्रतिमाह अनाज मिलता है तो 35 किलो। एक से अधिक सदस्यीय सामान्य राशन का धारी को कितना प्रति वर्ष अनाज मिलता है? 35 किलो। अधिक यह ऑप्शन के हिसाब से है फ्रेंड्स, अगर इसमें दो सदस्य दे देता तो यहाँ क्या आ जाता, सामान्य में 20 आ जाता और फिर उसके हिसाब से फिर आगे बढ़ते जाता। ठीक है, 3 से 5 सदस्य में 35 हो जाता। अधिनियम की किस धारा में अप्रत्याशित कृत्यों की दशा में दायित्वों का उल्लेख किया गया है? अधिनियम की किस धारा में अप्रत्याशित कृत्यों की दशा की दायित्वों का उल्लेख किया गया है? तो धारा 33 में। किसमें? धारा 33 में। अधिनियम की किस धारा में अप्रत्याशित कृत्यों की दशा के दायित्व किसे प्राप्त है? तो राज्य सरकार को। किसे प्राप्त है? राज्य सरकार को। निगरानी समिति के कार्य क्या है? सभी योजनाओं का नियमित परीक्षण है। सभी योजनाओं का नियमित परीक्षण है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इसका पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम में डाल दूँगा फ्रेंड, जिसका लिंक, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। निगरानी समिति के कार्य है तो प्राप्त निधि और स्टॉक के दुरुपयोग पर कलेक्टर को सूचना देना, कलेक्टर को सूचना देना, कलेक्टर को सूचना देना।
इस अधिनियम के कुल कितने अध्याय हैं? तो चौदह अध्याय। इस नियम के कुल कितने अध्याय हैं? चौदह अध्याय हैं। यह अधिनियम विधानसभा में कब पारित हुआ? तो 21 दिसंबर 21 दिसंबर 2012 ईस्वी को, 21 दिसंबर 2012 ईस्वी को हुआ था। इस अधिनियम की धारा, इस अधिनियम की धारा, धाराएं कितनी है? तो छत्तीस धारा है। इस अधिनियम में धाराएं कितनी है? तो छत्तीस धारा है। ये इक्कीस दिसंबर दो हज़ार बारह ईस्वी को यह अधिनियम पास हुआ था और इस अधिनियम में कितने अध्याय? तो चौदह अध्याय हैं। तो वीडियो अगर अच्छा लगा होगा तो फ्रेंड वीडियो को शेयर कीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि और अधिनियम के वीडियो बनाना है तो मैं ज़रूर बनाऊंगा। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद फ्रेंड्स।